नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हिमाचल प्रदेश स्कूल से रिलेटेड आई दो बड़ी अपडेट्स, कंपार्टमेंट और HP SOS विद्यार्थियों के लिए आई बड़ी अपडेट। सरकारी स्कूलों में इस दिन से शुरू होगा नया शैक्षणिक स्तर। पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। अगर आप चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आगे आने वाली जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो मिल सके। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो नया शैक्षणिक स्तर है तो उसके बारे में, उसके बाद कंपार्टमेंट और एस ओ एस के बारे में बताएंगे। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में 18 मई 2021 से नया शैक्षणिक स्तर शुरू होगा। पहली से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों को नई कक्षा का सिलेबस पढ़ाना शुरू कर दिया जाएगा। बीते दिनों हुई पिछली कक्षा के सिलेबस के रिवीजन के आधार पर 30 मई तक पहली से आठवीं कक्षा का एफ ए वन मूल्यांकन किया जाएगा। 31 मई 2021 तक स्कूलों में दाखिले देने की प्रक्रिया भी जारी रहेगी। सरकारी स्कूलों की ऑनलाइन पढ़ाई में प्रदेश सरकार बदलाव भी लाने जा रही है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर को प्रस्ताव से अवगत करवाने के बाद हर घर पाठशाला भाग दो कार्यक्रम को प्रदेश के सरकारी स्कूलों में लागू कर दिया जाएगा। शिक्षा विभाग ने कार्यक्रम के भाग दो के तहत पढ़ाई करवाने की पूरी तैयारी कर ली गई है। स्वाभाविक है कि एक दो दिन के भीतर शिक्षा मंत्री से हर घर पाठशाला भाग दो कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ भी करवाया जाएगा। इस नई योजना के तहत सरकारी स्कूलों में व्हाट्सएप के माध्यम से सप्ताह में चार दिन पढ़ाई करवाई जाएगी। पांचवा दिन डाउट क्लियर करने के लिए रखा जाएगा। छठे और सातवें दिन साप्ताहिक क्विज़ होगा। तो क्विज़ भी इन्होंने स्टार्ट की है, जो हर घर पाठशाला भाग दो कार्यक्रम जो शुरू करने जा रहे हैं ये, उसमें शिक्षा सचिव राजीव शर्मा ने बताया कि सभी जिला अधिकारियों को नए शैक्षणिक स्तर शुरू करने को कह दिया गया है। 18 मई 2021 से इसकी शुरुआत होगी। तो अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बताते हैं। कंपार्टमेंट और HP SOS के विद्यार्थियों के लिए जो बड़ी अपडेट आई है उसके बारे में बताते हैं। अब दसवीं कक्षा के कंपार्टमेंट और एस ओ एस विद्यार्थियों को अगली कक्षा में दाखिला मिलेगा। प्रदेश भर के 2020 स्तर में दसवीं में कंपार्टमेंट पाने वाले विद्यार्थियों और एस ओ एस के तहत दसवीं की परीक्षा में अपीयर होने वाले विद्यार्थियों को अब सरकारी स्कूलों में अगली कक्षा में दाखिला मिल जाएगा। निदेशक उच्च शिक्षा डॉक्टर अमरजीत कुमार शर्मा ने इसकी पुष्टि की है। कहा कि सभी स्कूलों को इन छात्रों को अगली कक्षा में अस्थायी प्रवेश देने के आदेश दिए गए हैं। स्कूलों में इन्हें 31 मई 2021 से पहले प्रवेश लेना होगा।
शिक्षा निदेशालय ने इस फैसले से प्रदेश सॉरी प्रवेश को लेकर बनी असमंजस की स्थिति समाप्त हो गई है। इससे प्रदेश भर के हज़ारों छात्रों और उनके अभिभावकों को राहत मिली है। हालांकि अभी दसवीं में कंपार्टमेंट वाले और एसओएस के तहत कोरोना महामारी के कारण दसवीं की परीक्षा न देने पान, पाने वाले छात्रों को नियमित विद्यार्थियों की तर्ज पर प्रमोट करने का फैसला स्कूल शिक्षा बोर्ड को लेना बाकी है। कंपार्टमेंट विद्यार्थियों को बारहवीं कक्षा में मिलेगा प्रवेश। विद्यार्थियों को अस्थायी तौर पर अगली कक्षा में प्रवेश के शिक्षा निदेशालय ने फैसले के बदलाव 2020 में कंपार्टमेंट वाले विद्यार्थियों को बारहवीं कक्षा में प्रवेश दिया जाना है। उन्होंने अस्थायी तौर पर मिले प्रवेश पर ग्यारहवीं कक्षा की पढ़ाई कर ली है। वहीं दसवीं की एसओएस के तहत परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों को अगली ग्यारहवीं कक्षा में अस्थायी प्रवेश दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट। जय हिंद, जय हिमाचल।